नमस्कार दोस्तों, आज की बड़ी खबरें। दिल्ली में अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने आपके पक्ष में फैसला सुनाते हुए कहा कि अफसरों की पोस्टिंग और ट्रांसफर का अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहेगा। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को आप सरकार के लिए बड़ी जीत माना जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसे जनतंत्र की जीत बताया है। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली के लोगों के साथ न्याय करने के लिए उच्चतम न्यायालय का हार्दिक धन्यवाद। विकास की गति अब कई गुना बढ़ जाएगा। आप नेता राघव चड्ढा ने इस फैसला पर ट्वीट कर लिखा, सत्यमेव जयते दिल्ली की जीत। माननीय स्वच्छ न्यायालय के ऐतिहासिक फैसले से एक बड़ा संदेश जाता है कि दिल्ली सरकार के साथ काम करने वाले अधिकारी निर्विचित सरकार के माध्यम से दिल्ली के लोगों की सेवा करने के लिए है। गैंगस्टर टिल्लू ताजपुरिया हत्याकांड में अब बड़ा खुलासा हुआ है। दिल्ली पुलिस को पूछताछ में पता चला कि टिल्लू ताजपुरिया को मारने का प्लान दो साल पहले भी बनाया गया था, लेकिन उस वक्त दोनों तरफ के गैंगस्टरों को अलग-अलग जेलों में शिफ्ट कर दिया गया था, इसीलिए टिल्लू के मौत के घाटे उतरने का प्लान फेल हो गया था। इसके बाद दो और मौके पर टिल्लू को ठिकाने लगाने के प्लान इन वक्त पर चुक गया था। पूछताछ में सभी ने खुलासा किया कि हम पर भी जेल में कुछ साल पहले टिल्लू ने हमला करवाया था, इसलिए उसे मौत के घाट उतारना जरूरी हो गया। ताजपुरिया के प्रतिद्वंदी गोगी गिरोह के चार सदस्यों ने तिहाड़ जेल में हत्या कर दी थी। दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवान कई दिनों से अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। कई राजनीतिक दलों और किसान संगठनों ने उसका समर्थन किया है। इस बीच अखिल उत्तर प्रदेश जाट महासभा भी महिला पहलवानों को समर्थन किया है। उन्होंने डीएम को एक ज्ञापन सौंपकर भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के इस्तीफा और उनकी गिरफ्तार की मांग की है। जाट महासभा के प्रदेश महासचिव सत्येंद्र बलियन ने जानकारी देते हुए बताया कि दिल्ली के जंतर मंतर पर खिलाड़ियों के धरना प्रदर्शन को समर्थित करते हुए भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह ने के पद से इस्तीफा और उनकी गिरफ्तारी की मांग की गई है। उन्होंने कहा कि बेटियां को न्याय दिलाने के लिए छत्तीस बिरादरी के लोगों को एक साथ आना चाहिए। उन्होंने बृजभूषण शरण सिंह के समर्थन करने वाले राजपूत समाज से बेटियां के समर्थन में प्रदर्शन की अपील की और कहा कि राजपूत समाज के लोगों को बड़ा दिल दिखाते हुए बेटियां के समर्थन में आना चाहिए। आबकारी मामले में मनीष सिसोदिया के जमानत मामले में दिल्ली हाईकोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा। इसके साथ ही जेल अधीक्षक को निर्देश दिया गया कि जेल मैनुअल के हिसाब से दोपहर तीन बजे से चार बजे के बीच वीडियो कॉल के जरिए पत्नी के साथ बातचीत का समय सुनिश्चित करें। बता दें कि मनीष सिसोदिया की ओर से जमानत के लिए पत्नी के स्वास्थ्य का हवाला दिया गया था।
आज सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली प्रशासन के कामकाज पर अहम फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार और राज्य के उपराज्यपाल के बीच चार साल से चल रहे विवाद पर विराम लगा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वह इस मामले में 2019 के एकल न्यायाधीश और फैसले से सहमत नहीं है। वे इस तथ्य को स्वीकार नहीं करने वाले हैं कि दिल्ली सरकार के पास कोई शक्ति नहीं है। दिल्ली सरकार और एलजी के बीच विवाद पर जस्टिस अशोक भूषण ने 2019 में फैसला सुनाया था, लेकिन सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने आज कहा कि वे उस फैसले को स्वीकार नहीं करते हैं। इसी के साथ केजरीवाल सरकार को सुप्रीम कोर्ट में बड़ी जीत मिली। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार राज्य सरकार के पास है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली में अन्य सभी राज्यों की तरह शासन किया जाएगा। कोर्ट ने कहा कि जमीन, पुलिस और कानून पर केंद्र का अधिकार होगा।